जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। nitin gadkari ऐसे नेता हैं जिनकी पॉपुलैरिटी उनके काम के कारण है, ना कि उनके भाषणों के कारण। nitin gadkari जिस प्रकार से काम कर रहे हैं पूरे देश में, उसकी चर्चा हर जगह चल रही है। जिस प्रकार से जिस प्रकार से उन्होंने रोड ट्रांसपोर्ट का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करने के ऊपर काम किया है, साथ ही साथ जिस तरह से स्पष्टवादिता के साथ वो काम कर रहे हैं, लोगों से साफ बोलकर काम करा रहे हैं, क्वालिटी का काम करा रहे हैं, वो लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है। ऐसे में जाहिर सी बात है, जब कोई इंसान इतना अच्छा काम करता है तो उसकी दस बातें भी आपको सुननी पड़ती हैं और वो इंसान अपनी ही सरकार के खिलाफ आवाज़ भी उठा सकता है। ऐसे में nitin gadkari ने अब सरकार और कुछ लोगों के ऊपर भी हमला बोला है जो कि सही तरीके से शायद काम करते नहीं हैं, और nitin gadkari की ये बात सभी लोग सुन भी रहे हैं क्योंकि वो काम से बोलते हैं, मुंह से कम बोलते हैं। केंद्रीय मंत्री nitin gadkari ने सरकार और ब्यूरोक्रेसी पर एक बार फिर से बेबाक टिप्पणी की है। gadkari ने कहा कि सरकार में बड़े स्तर पर ईगो आ, होता है। उन्हें लगता है कि सारी जानकारी मेरे पास ही है, इसलिए लोगों से सलाह मशवरा नहीं करते। अच्छे आदमी को निंदा करने वाला व्यक्ति को हमेशा साथ रखना चाहिए। gadkari ने ये बातें दिल्ली में आयोजित एक निजी सलाह ऐप कंसल्ट की लॉन्चिंग के मौके पर कही। gadkari ने आगे कहा कि समय पर फैसले नहीं किए जाने की वजह से सरकारी प्रोजेक्ट में देरी होती है। उन्होंने कहा कि निर्णय क्या करते हैं ये समस्या नहीं है, समस्या ये है कि निर्णय नहीं करते। जॉइंट सेक्रेटरी की गलती को सेक्रेटरी संभालता है, सेक्रेटरी की गलती को मंत्री। लेकिन मैं पारदर्शी हूँ, जिम्मेदारी तय करने में विश्वास रखता हूँ। जमीन अधिग्रहण के मुद्दे पर विरोध प्रदर्शन न होने के कारण पूछे जाने पर gadkari ने कहा कि तमाम नेशनल हाईवे, एक्सप्रेसवे जारी प्रोजेक्ट के बावजूद कहीं भी जमीन अधिग्रहण के मुद्दे पर विरोध प्रदर्शन नहीं होते। उन्होंने कहा कि अब जमीन अधिग्रहण के लिए अधिक पैसे दिए जाते हैं, इस वजह से लोग अब ये नहीं कहते कि मेरी ज़मीन मत लो, बल्कि लोग अब ये कहते हैं कि अरे मेरी ज़मीन तो लो। राजस्थान से इस ऐप के माध्यम से ग्रीन कॉरिडोर के बारे में जब केंद्रीय मंत्री gadkari से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमने ये तय किया है कि ग्रीन कॉरिडोर बनाने के लिए राज्य सरकार के बदले हम खुद प्लांट लगाएंगे। हमने द्वारका एक्सप्रेसवे पर बारह हज़ार प्लांट लगाने का फैसला किया है। साथ ही हमने ट्री बैंक भी बनाने का फैसला किया है। हमने ग्रीन कॉरिडोर पर चार करोड़ पेड़ लगाए हैं। इसे जी टैग से भी जोड़ा जाएगा। इससे ये पता चलेगा कि पेड़ कितना बढ़ गया, उसका रिकॉर्ड होगा। केंद्रीय मंत्री nitin gadkari ने सोमवार को कंसल्ट ऐप लॉन्च करी। इसे पूर्व आईएएस अफसर राघव चंद्रा ने बनाया है। इस ऐप पर पैंसठ क्षेत्रों के देश के तीन सौ अस्सी एक्सपर्ट जुड़े हैं। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत भी कार्यक्रम में पहुंचे थे। उन्होंने बताया कि आने वाले समय में नीति आयोग भी इस ऐप की मदद लेगा। इस ऐप पर हर मुद्दे से जुड़े एक्सपर्ट मिलेंगे। ऐप के माध्यम से स्वास्थ्य, सुरक्षा, कृषि, पर्यावरण, विदेश मामले, कश्मीर मामले, रेलवे, आर्थिक, महिला सशक्तिकरण, धर्म, अध्यात्म समेत पैंसठ विषयों पर जानकारी सीधे एक्सपर्ट से ली जा सकती है। बात करने पर शुरू के एक मिनट फ्री होंगे, उसके बाद कुछ चार्ज देना पड़ेगा जो कि एक्सपर्ट्स के खाते में सीधे तौर पर जाएगा। मतलब आप यहाँ पर समझिए कि nitin gadkari किस तरीके से चीज़ों का आधुनिकीकरण भी कर रहे हैं। जहाँ एक तरफ हमारे देश के लोग इस बात के पीछे पड़े हुए हैं कि नहीं हमें आगे ही नहीं बढ़ना है, खराब रोड पे चलने के लिए राजी हैं, लेकिन साहब टैक्स सही से नहीं देना है। वहीं पर nitin gadkari जैसे नेता जब टैक्स का सही इस्तेमाल करते हैं तो एक तरफ से खुशी भी होती है कि नहीं हमारा टैक्स का कुछ हिस्सा तो सही हाथों में जा रहा है। ऑब्वियस सी बात है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोग nitin gadkari जी के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो comment सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। जय हिंद, जय भारत।